मुंबई के मलाड परिजर के मारवे बीच पर नहाने गए पांच लड़के सम्मुद्र में डूब गए सभी के उम्र 12 से 16 साल के बीच हैं घटना सुबह करीब पॉने 10 बजे हुई जबकि इसकी खबर पुलिस को कल सुबह 10.30 बजे मिली इस घटना में दो बच्चों को कल ही बचा लिया गया था लेकिन तीन बच्चों के शव आज बरामद हुए है एक पुलिस अधिकारे ने कहा कि मुंबई के मारवे बीच में डूबने की आशंका वाले तीन नाबालिक लड़कों के शव सोम और सुबह पाये गया तीनों बच्चों की उम्रव 12 से 16 साल के बीच है जो यहां के मालवान इलागे की निवासी है रविवार सुबह उपनगरी मलाड में मारवे क्रीक में खुझ गया फायर बिगेड की पहुँचने से पहले उनमें से दों को कुछ लोगों ने बचा लिया जबकि तीन अने लापता हो गये थे आगने शमन विभा के कर्मी, पुलिस, तडरक शकबल और नौसेना के गोता खोर घर्टना सलप पर पहुँचे और तलाशी अभियान शुरू किया जो रविवार रात को रोग दिया गया आज दुबाया तलाशी अभियान शुरू किया गया इस दोरान एक हेलिकॉप्टर भी शामिल था काफी देर बाद एक एकर लापता तीनों लड़कों के शवक को सोम और सुबब पानी से बाहर निकाला गया और अस्पिताल भेजा गया उन्होंने कहां कि 12 साल के एक अन्य लापता लड़के का पता लगाने के लिए प्रयास जारी है वीरी रिपोर्ट, वी सार्स नियूस, मॉंबई, महरास्ट